अगर आप भी चाट टिक्की बतासे के दीवाने हैं तो इसे आप व्रत में भी बहुत ही आसानी से इंजॉय कर सकते हैं। ये टिक्की किसी भी तरीके से जो नॉर्मल टिक्की होती है उससे कम नहीं है और बहुत टेस्टी है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं हाफ़ के जी आलू। आलू को मैंने छील कर माइक्रोवेव में बॉयल कर लिया है। आप अगर कुकर में बॉयल करते हैं तो इसे बिना छीले ही बॉयल करें। इसके बाद हम इसे जब हल्का गर्म ही रहेगा ग्रेट कर लेंगे। इसे महीन वाले ग्रेटर से ग्रेट करेंगे जिससे इसमें बिल्कुल भी लम्स ना रहें। सारे आलूओं को बस इसी तरीके से ग्रेट कर लेना है। अगर आलू ठंडा हो जाता है तो इसमें बहुत ही जल्दी से गुठलियाँ पड़ जाती हैं, इसलिए आलू को जब गर्म हो तभी ग्रेट कर लें और इसे मैश कर लें। इसके बाद हम इसमें डालेंगे वन टेबल स्पून सिंघाड़े का आटा, स्वाद के अनुसार नमक। सारी चीज़ों को हाथ की हेल्प से ठीक से मिक्स कर लेंगे, क्योंकि जब तक हम अपने इंडियन फ़ूड में हाथ का यूज़ नहीं करते हैं तब तक हमारे खाने में वो टेस्टी नहीं आता है। इसके बाद मैंने यहाँ पर डाला है एक से डेढ़ इंच ग्रेट किया हुआ अदरक। इससे टिक्की का टेस्ट बहुत ही अच्छा सा इन्हेंस हो जाता है। अदरक को भी ठीक से मिक्स कर लेंगे तो तैयार हो चुका है हमारा डो। अब हम इससे अपने मनपसंद आकार की टिक्कियाँ रेडी कर लेंगे। आप चाहे तो छोटी भी टिक्कियाँ रेडी कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर बड़ी टिक्की बनाई है जो सीखने में बहुत ही आसानी से सीख भी जाती है और बहुत क्रिस्पी होती है। तो सारी टिक्कियों को हमें इसी तरीके से रेडी कर लेना है। अब हम चलेंगे गैस की तरफ। तो यहाँ पर मैंने एक नॉन स्टिक तवे को गर्म कर लिया है। इसमें थोड़ा सा ऑयल कम लगता है। यहाँ पर मैं देसी घी का यूज़ कर रही हूँ क्योंकि हम व्रत में लग हमेशा देसी घी का यूज़ करते हैं। तो घी डालते हुए और फ्लिप करते हुए हमें इन टिक्कियों को एकदम गोल्डन होने तक सेक लेना है। फ्लेम का ध्यान रखेंगे, हमें फ्लेम मीडियम टू लो ही रखनी है। अगर हाई रखेंगे तो टिक्कियाँ जल जाएंगी और अंदर से भी नहीं पक पाएंगी। तो बस इन्हें मीडियम टू लो फ्लेम पर एकदम गोल्डन होने तक सेक लें। तब तक हम तैयार कर लेते हैं दही। तो मैंने यहाँ पर हाफ़ के जी दही ले लिया है, एकदम फ्रेश दही है। इसके साथ ही मैंने यहाँ पर लिया है एक कप चीनी और एक कप फ्रेश क्रीम। क्रीम डालने से दही का टेक्सचर बहुत ही क्रीमी हो जाता है और बहुत ही टेस्टी लगता है। एक बार आप इस चीज़ को ज़रूर ट्राई करिएगा। दही रेडी हो चुकी है। अब हम इसकी करेंगे प्लेटिंग। तो टिक्की भी एकदम गोल्डन सिक चुकी है। इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब हम ऐड करेंगे गर्मा गर्म टिक्की के ऊपर ठंडा ठंडा दही। दही आप अपने अकॉर्डिंग ऐड करें, आपको अगर ज़्यादा दही चाहिए तो आप ज़्यादा लगाएं। तो बस टिक्की के ऊपर मैंने दही ऐड कर लिया है। अब हम इसके ऊपर डालेंगे ग्रेट किया हुआ अदरक।
भुना हुआ जीरा पाउडर, थोड़ी सी काली मिर्च, स्वाद के अनुसार नमक। इसे हम धनिया से गार्निश कर देंगे। और अगर आप व्रत में रेड चिली फ्लेक्स खाते हैं तो इसे भी डाल लें। तो तैयार है हमारी बहुत ही टेस्टी सी टिक्की।